जी मेरा नाम उस्मान अली पाशा है मैं भारतिय किसान यूनियन अंदाता का यूबा फिर देश अध्यक्षू आज जैसा कि संयूप किसान मोर्चा के आहवान पर पूरे देश में काला दिवस के रूप में मनाना था लेकिन हमने क्योंकि बैसे ही अपने रामपुर जनपत में जो कोरोना के मरीज बढ़ना है जिसकी पर जैसे और ऑक्सिजन की भी कमी हो रही है तो पुतला देहन करना था सरकार का तो हमने पुतला देहन नहीं किया क्योंकि जब हम पुतला देहन करते हैं तो उससे कारवन डाय अक्साइड गैस निकलती है और इतने ज़्यादा पुतले देहन करने से हमारे जनपत का जो वो है अक्सिजन लेवल नीचे जाता तो इसलिए हमने जिलादीकारी महोदे को ग्यापन दिया जो मानी प्रधान मंत्री जी को संबोधित ग्यापन है पांसूत्री ग्यापन उसमें पिर्मुक मांग जो है हमारी जो सरकार लाई है किर्सी अध्यादेश 2020 वो पूरी तरह से किसान बिरोधी और गरीब बिरोधी पाएगा क्यों क्योंकि सरकार इस कानून में जो सबसे बड़ा सरकार इसका फाइदा बता रही है वो बतला रही है कॉंट्रैक्ट फार्मिंग और कॉंट्रैक्ट फार्मिंग से जहां एक और किसान बंदवा मजदूर की श्रेडिम आएगा बंदवा मजदूर की तरह अप किसान अपने फसल का द्योग पतियों के हाथों जो जारी थी बात है कि प्टीवीर के पास में एक दाना खरीदे के लिए नहीं बचेगा किंगी सारा इम्स प्पे किसांद से करे के दोरा तो यह vicious क सरकार नहीं करेगी ज़सार के पास में एक दानले नहीं का तो फिर यह जो राशन की, दुकानों पर जो और जो और जानल का बितराल होता दो-़ोपे किलो गे करें जिस तरह से इस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में आगे बैपार बढ़ना शुरू किया था और किसानों से ने जो ईश्वता करना चाहती है कि जो भी खाध्यान है मैं अब अब सब चीज थो फेती द्योपितियों के हाथ में पहुच्चुकी है अगर जैसे कि मालीजे का संचार सेवा है पहले भारत संचार निगम लिमिटेट उसकी हुआ करती थी और वो सब को मतलब केते हैं दूर भासकी सुविध आदेती थी अब भारत संचार निगम लिमिटेट की जगा पर हम पूरी तरह सर जियो के मतलब केते हैं जियो है या जो भी मतलब प्राइबेट कंपनिया हैं उनके मौताज जैसे हो गएं क्यूंकि अगर ये कंपनिया आज इंटरनेट बंद कर दें तो हमारे देश की पूरी तरह से देश से चोपड हो जाएगा तो हमें सहकारिता को भी बचाना है और किसान को बचाना है सबसे ज़्यादा जरूरी जो है देश का किसान है अगर किसान नहीं रहा और ये अनाज अगर उद्द्योग पतियों के हाथ में पहुँच गया तो आप यकिन नहीं करेंगे कि जो गैहूं आप किलो के हिसाब से खरीदते हैं या आटा आप किलो के ह एक चीज है कि सरकार को किसानों की फिकर है अभी क्योंकि अंदोलन याच्ट नहीन में अधला कियते हैं जो प्राइवेट का यांदोलन का recent कि सरकार उनी पिरति गटा हो गया था तो किसान अंदोलन को देखते हुए सरकार ने सबसीडी बढ़ाई है पहली बार जो की 500 रुपे पिर्थी कट्टा से बढ़ा कर बारा सो रुपे पिर्थी कट्टा कर दिये जिसका फाइदा किसानों को मिल रहा है तो यह चीजों की जरूरत नहीं है हम कहते हैं कि आप मानिये प्रधान मंत्री जी जो आपने चया अनुसार किसानों की फसल का मूले घोषित किया जाएगा तो आप उस बादे को पूरा तर्व आ फंक कर देए कि को समस्या नहीं हैं में बहत बहुत चुक्रिया जै जै जवान जै किसान